अस्सलाम वालेकुम dear students, my name is Rida Khalid और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ हमारी ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश बुक का एक और मज़ेदार चैप्टर। इस बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं कि इस चैप्टर का नाम क्या है और ये कौन सा यूनिट है। चलते हैं बोर्ड की तरफ जहां हम इसको प्रॉपर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की स्टोरी में हम क्या पढ़ने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, जो चैप्टर हम कर रहे हैं उसका नाम है The magic paintbrush. ये हमारी ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर सेवन है। हम इसके दो लेसन्स कर चुके हैं। पहला लेसन हमारा था जिस बारे में लिसनिंग एंड स्पीकिंग के बारे में हमने उसमें कुछ फ्रेजल वर्ब सीखी, टाइम क्लॉजेस सीखे और हमने उसके साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस भी सीखी। अब हमने उसके बाद बात की lesson number two. Lesson number two हमारा सेंटेंसेस और वर्ड्स के बारे में था, उसके साथ कुछ एक्सरसाइजेस थी जो हमने इससे पिछले लेसन में सॉल्व कर ली थी। आज का जो हमारा लेसन है वो है लेसन नंबर थ्री जो कि है reading के बारे में। मैं आपको पहले लेक्चर में बता चुकी थी कि हम जब लेसन वन कर रहे थे उस टाइम आपको मैंने ये इंटीमेट किया था, ये बताया था कि हम इस चैप्टर की reading यानी इस magic paintbrush के बारे में कंप्लीट स्टोरी कब पढ़ेंगे? बिल्कुल सही, हम पढ़ेंगे लेसन नंबर थ्री में जाके, ठीक है। सो आज हमारा लेसन नंबर थ्री है वो है reading और वो किस बारे में है? The magic paintbrush के बारे में। अब मैं आपको बताती चलूं कि ये स्टोरी किस बारे में है। Before you go to read your story yourself, I am going to tell you something about it. मैं आपको बताऊंगी बहुत ब्रीफली कि स्टोरी किस बारे में है। ये स्टोरी एक बॉय के बारे में है, एक लड़के के बारे में है जो कि इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है। याद रखिएगा जो वर्ड्स मैं बोल रही हूँ, मेन कैरेक्टर कौन है? एक लड़का जिसका नाम है सुम्बा, ठीक है। सुम्बा इस बॉय का नाम है और उसके पास कुछ मैजिक पावर्स आती हैं। कैसे आती हैं, उसकी ड्राइंग की स्किल्स कब से वो कर रहा है, कैसे हुई, उसके बाद करते करते इतने साल गुजरने के बाद जैसे ही वो अपने magic paintbrush के साथ ब्रश करना शुरू हुआ, पेंटिंग करना शुरू हुआ, तो ऐसा उसकी लाइफ में क्या चेंज आया, ठीक है। ये स्टोरी इस बारे में है। मैं चाहती हूँ कि आप इस वीडियो को अभी पॉज करें और जल्दी से इस स्टोरी को पढ़ के वापस मेरे पास आएं। उम्मीद करती हूँ कि आप पढ़ चुके होंगे स्टूडेंट्स। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। Before I go on this exercise, I would like you to see two pictures here. ये जो पिक्चर्स आप यहाँ देख रहे हैं इनके अंदर बताया गया है कि सुम्बा अपनी अर्ली एजेस में, यानी कि जब वो बहुत छोटा था तब से वो पेंट कर रहा है। और इसके बाद दूसरे पिक्चर में आप देख सकते हैं कि वो जब उसकी जिंदगी में, उसकी लाइफ में एक ओल्ड मैन आ गया और उस ओल्ड मैन ने उसको क्या दिया, एक magic paintbrush और पैलेट, यानी कि मजीद कलर्स दिए, मजीद बड़ी पैलेट दी और उसके साथ उसने क्या ड्रॉ किया। और जब उसने उस magic paintbrush के साथ ड्रॉ किया तो एक्चुअली हुआ क्या, ये जो दूसरी पिक्चर आप देख रहे हैं ये दूसरी पिक्चर उसी एक इंसिडेंट या उसी इवेंट के बारे में है, ठीक है। होप है आपको इस पिक्चर के साथ इस स्टोरी की समझ बिल्कुल आ गई होगी। सो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज की एक्सरसाइज नंबर वन क्या है। आपकी बुक के पेज पे लिखा है कि read the story and choose the correct word.
अब जैसा कि आप इस स्टोरी को पढ़ चुके हैं, अब आपको मजीद इस बारे में अंदाजा हो गया होगा कि ये स्टेटमेंट क्या कहती है। ये स्टेटमेंट कहती है Sumba used his magic paint brush well और अनवाइजली। अब पहले मैं आपको इन बातों का, इन लफ्जों का मीनिंग यानी मतलब बता देती हूँ। वेल मतलब अच्छे तरीके से, या फिर अनवाइजली मीन बेवकूफी के साथ, ठीक है, यानी उसने किस तरह इसको इस्तेमाल किया। आप इस स्टोरी को पढ़ चुके हैं, आपको पता है कि अपने पेंट ब्रश को, अपने magic paintbrush को सुम्बा ने कैसे यूज किया। Very good, the answer is well. उसने अपने magic paintbrush को बहुत अच्छे से यूज किया। क्यों? क्योंकि उसने उस magic paintbrush को यूज करते हुए जो पेंटिंग्स बनाई, जो चीजें बनाई, they came to real life, वो चीजें जिंदा हो गई, हकीकी हो गई, रियल हो गई, ठीक है। उन रियल चीजों को उसने किस तरह यूज किया? अच्छे से यूज किया या अनवाइजली यूज किया, बेवकूफी की, कुछ भी बना दिया, किसी भी गलत लोग के लिए बना दिया? नहीं, उसने सिर्फ वो चीजें किसके लिए बनाई? जरूरतमंद लोगों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि उनको उस चीज की जरूरत थी। तो हम यहाँ पर सर्कल कर देते हैं इस आंसर को जो कि है वेल, यानी कि अच्छे तरीके से, ठीक है। उसने अच्छे तरीके से, समझदारी से, एक और लफ्ज यहाँ लिख लेते हैं वेल, जिसका मतलब है समझदारी के साथ, ठीक है। ये हमारा हो गया पहली स्टेटमेंट कंप्लीट और पहली एक्सरसाइज कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ आप इस स्टोरी को पढ़ चुके हैं और इस स्टोरी को पढ़ने के बाद इस स्टेटमेंट को सॉल्व कर चुके हैं। चलते हैं बोर्ड के अगले हिस्से की तरफ, जहां मैं आपको बताऊंगी कि आज की एक्सरसाइज नंबर टू और थ्री किस बारे में है। Students, before I move on to exercise number three, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी बुक के पेज पर लिखा है एक्सरसाइज नंबर टू। वो एक्सरसाइज नंबर टू किस बारे में है? स्टेटमेंट पढ़िएगा। बिल्कुल सही, ये स्टेटमेंट आपको बता रही है कि आपकी स्टोरी के अंदर छह लफ्ज दिए गए हैं, छह नंबर्स दिए गए हैं स्टोरी में डिफरेंट जगह के ऊपर, ठीक है। आपने उन डिफरेंट जगहों पे जहां जहां वो नंबर लिखा है, आपने बताना है कि उस टाइम इस लड़के की, हमारे मेन कैरेक्टर की यानी सुम्बा की थॉट्स क्या थी, उस टाइम उसकी सोच क्या थी, वो किस बारे में सोच रहा था, या उसकी सोच कहाँ से डेवलप होके कहाँ तक पहुंच गई at the end of the story. यानी कि डेवलप से मुराद ऐसा एक अमल जहां आपकी सोच बहुत बेसिक होती है, छोटी-छोटी चीजें सोचती है। उसके बाद जब जैसे जैसे इवेंट्स यानी कि आपकी जिंदगी में इंसिडेंट्स आगे आते जाते हैं, अगर हम बात करें सुम्बा की लाइफ की, तो उसके पास पहले एक सिंपल पेंट ब्रश था, तब उसकी थॉट्स क्या थी। जब उसके पास एक पहली पेंटिंग आई तो उसने क्या सोचा? उस टाइम उसने सोचा कि मेरे पास मजीद कलर्स होने चाहिए। क्यों? क्योंकि वो रियलिस्टिक चीजें बनाना चाहता था। ये दूसरी थॉट होगी। तीसरी थॉट उसके बारे में क्या आई कि जब उसने उस ओल्ड मैन को अपने रूम में देखा उस टाइम उसकी जो थॉट थी वो क्या थी? He was frightened. पहले तो वो डर गया, बट then जब वो ओल्ड मैन ने उसको वो पेंट ब्रशेस और वो मैजिक पेंट्स की पैलेट दी, उस टाइम सुम्बा क्या था? एक्साइटेड था। ये थी उसकी थर्ड थॉट। इसी तरह होते होते स्टोरी में डेवलप हो रही है सुम्बा की थॉट्स। छह ऐसी जगह हैं जहां पर उसकी डेवलपमेंट हो रही है। आपने क्या करना है? स्टोरी को री रीड करना है, यानी कि एक दफा से दोबारा पढ़ना है, और आपने देखना है कि सिर्फ सुम्बा की थॉट्स कैसे नंबर वन से नंबर सिक्स तक डेवलप हुई हैं। ठीक है, ये है आपका पार्ट नंबर टू। और आपने बताना है कि स्टोरी के बिगिनिंग में कैसा था, मिडिल में कैसा था, फर्स्ट इवेंट के बाद क्या हुआ, सेकंड इवेंट के बाद क्या हुआ, मिडिल में क्या हुआ, फिर उसके बाद क्लाइमेक्स में क्या हुआ और एंडिंग में क्या हुआ। ठीक है, ये थे आपके छह पार्ट। चलते हैं बोर्ड की तरफ, जहां मैं आपको बताऊंगी कि मजीद इस बारे में हम क्या पढ़ सकते हैं। आप अपनी बुक का पेज नंबर 112 देखें, डबल वन टू। आपकी ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश के पेज डबल वन टू पे ये सवालात दिए गए हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ मैंने बोर्ड पे लिखे हैं क्योंकि मैं ये सवाल आपसे करने वाली हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप अपनी बुक को क्लोज करें और सिर्फ इस बोर्ड पे मेरे साथ इन सवालों को देखें और उनके मुझे जवाब दें। सबसे पहला सवाल है, how old do you think Sumba was when he first started drawing? जब उसने ड्राइंग स्टार्ट की तब उसकी एज क्या थी? Well done. चलते हैं अगले सवाल की तरफ। In the opinion of townspeople, how good a painter was Sumba? Sumba towns people यानी अपने कस्बे के लोगों के हिसाब से, अपने एरिया के लोगों के हिसाब से, अपने नेबर्स के लोगों के हिसाब से, उनके जहनों के हिसाब से सुम्बा किस किस्म का पेंटर था? क्या वो एक अच्छा पेंटर था? क्या वो एक मिडिल लेवल पेंटर था? या वो एक बहुत बहुत आला पेंटर था? इस बात का जवाब आप देंगे। बिल्कुल सही। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, वो है how did Sumba feel when he first saw the old man? हम इस बारे में भी बात कर चुके हैं कि उसकी फीलिंग्स, उसकी थॉट्स उस टाइम पर क्या थी जब उसने ओल्ड मैन को फर्स्ट टाइम देखा। जवाब दीजिए। बिल्कुल सही। चलते हैं नंबर फोर क्वेश्चन की तरफ। How did the bird that Sumba painted with the magic paintbrush look? वो जो पिजन यानी वो जो बर्ड उसने ड्रॉ किया था वो कैसा लगता था? रियलिस्टिक था या फेक लगता था या it was just a drawing? आप जवाब देंगे। बिल्कुल सही। चलते हैं सवाल नंबर पांच यानी क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। What did Sumba want to discover when he drew the spider? वो एक दफा देख चुका था कि उसने जो पिजन ड्रॉ किया वो तो हवा में उड़ गया। It flew in the air. The pigeon became real, the bird became real, it came to real life. तो जब उसने स्पाइडर ड्रॉ किया उस टाइम सुम्बा क्या सोच रहा था?
बिल्कुल, उस टाइम सिम्बा ये सोच रहा था कि क्या जो पेंटिंग मैंने अभी बनाई थी पिजन की, क्या वो सच था या क्या वो मैं ख्वाब देख रहा था? Was I dreaming? But then जब उसने ये स्पाइडर ड्रॉ किया और स्पाइडर ड्रॉ करने के बाद क्या हुआ? बिल्कुल, the spider ran off his page. उस पेज पे जहां पर उसने सिम-, सिम्बा ने जहां पर स्पाइडर ड्रॉ किया था, वो स्पाइडर उस पेज से जा चुका था। The spider also came to real life. Moving on to question number 6. What kind of things did Simba paint for his family and others? अब आप मुझे बताएंगे कि सिम्बा ने जितनी भी चीजें अपनी फैमिली के लिए और टाउन्स पीपल के लिए ड्रॉ की थी या पेंट की थी, वो कौन-कौन सी चीजें थी? What kind of things were they? अच्छी चीजें थी, जरूरत की चीजें थी या लग्जरीज थी? लग्जरीज से मुराद ऐसी चीज जो आपकी जरूरत से बहुत बाहर है, आपको उसकी जरूरत नहीं है पर आप चाह रहे हैं कि आप वो आपकी जिंदगी में उसको ले आए, ठीक है। Number 7, why do you think the headman got angry when Simba refused to paint? Headman ने उससे क्या कहा था? The village headman asked Simba to paint a palace for him. A palace means एक बहुत खूबसूरत महल जिसमें गोल्ड यानी सोने से बनी हुई चीजें हों, ठीक है। तो सिम्बा ने रिफ्यूज कर दिया। Why do you think the headman got angry when he refused to paint? Very good, because Simba said that these things are not necessary, these things are not need, these things are luxury. ये आपकी नीड नहीं है, ये आप चाह रहे हैं कि आपकी लग्जरी आपकी लाइफ में आ जाए, आपकी डिजायर है। एक वर्ड यूज किया गया डिजायर, ठीक है। आंसर आप देखिएगा अपनी कॉम्प्रिहेंशन में। तो स्टूडेंट्स ये थे कुछ सात सवाल जो मैं करना चाह रही थी आपसे। यह है आपकी बुक के ऊपर दिए गए क्वेश्चन नंबर 3 यानी एक्सरसाइज 3। इनके आंसर्स आपने लिखने नहीं हैं। This is oral activity, मैंने आंसर्स आपको दिए भी नहीं है, आंसर्स आपने खुद देखने हैं। ओरल एक्टिविटी हमारी किस बारे में थी? इसको कहा जाता है पोस्ट reading क्वेश्चंस, ठीक है। अब आप पोस्ट reading से मुराद, पोस्ट का मतलब बाद में, ठीक है। reading करने के बाद जो सवालात किए जाते हैं उनको कहते हैं post reading questions. I hope आपको इस पे, magic paintbrush के बारे में सारी इंफॉर्मेशन समझ में आई होगी और हमारे कैरेक्टर की डेवलपमेंट समझ आई होगी कि वो कैसे स्टार्ट हुआ ड्राइंग और पेंटिंग और आहिस्ता आहिस्ता होते होते उसकी लाइफ में क्या हुआ। चलते हैं बोर्ड के तीसरे हिस्से की तरफ जहां सॉल्व करते हैं आज की fourth exercise. So students, fourth exercise is about completing the sentences. हमने इस पूरी कॉम्प्रिहेंशन यानी अपनी स्टोरी के अंदर कुछ ऐसे वर्ड्स पढ़े हैं जो हमें सेंटेंस में या लाइन में पढ़ते हुए समझ तो आ गए, लेकिन उनका लिटरली मीनिंग समझ नहीं आया। लिटरली मीनिंग से मुराद वर्ड का एक ऐसा माने या उर्दू में जिसे हम कहते हैं मुराद, यानी कि कंप्लीट मीनिंग, हमें उसका लिटरली मीनिंग समझ वर्ड का नहीं आया तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि जो एक्सरसाइज 4 है वो हमारे पास सिर्फ इसी बारे में है। वो क्या है? Complete the sentences and phrases using words और phrases from the text. ठीक है, आपने इन सेंटेंसेस या फ्रेजेस को कंप्लीट करना है किससे? उन्हीं वर्ड्स और फ्रेजेस को यूज करते हैं जो टेक्स्ट में दिए गए हैं। अब मुझे कौन बताएगा कि वो टेक्स्ट क्या होता है? बिल्कुल सही, टेक्स्ट क्या होता है? टेक्स्ट से मुराद ऐसे वर्ड जो एक सेंटेंस में और सेंटेंस मिलके पैराग्राफ्स में और पैराग्राफ्स मिलके पूरी एक स्टोरी बनाते हैं, उसको कहते हैं टेक्स्ट। ठीक है, उस टेक्स्ट के अंदर जो वर्ड्स और फ्रेजेस यूज किए गए हैं, यहाँ पर रेड लाइंस जो मैंने छोड़ी हैं ये ब्लैंक्स, इन ब्लैंक्स में हम वो वर्ड्स लिखेंगे। हमारे पास हर ब्लैंक के साथ फर्स्ट लेटर दिया गया है, यानी कि हमें हिंट्स दिए गए हैं कि आपने टेक्स्ट के अंदर से जब ये वर्ड ढूंढना है तो आपको उसका एक छोटा सा हिंट मिल जाए। स्टार्ट करते हैं। On a sunny day, a tree is positioned between the sun and its own dash. अब यानी साउंड S लिखी है। So the tree is positioned between sun and its own shadow. Very good. So this is the first word. S लिखा है, मैं यहाँ पे कंप्लीट करती हूँ स्पेलिंग शैडो, यानी कि उसका अक्स। मैं उर्दू मीनिंग इसलिए लिख देती हूँ ताकि आपको साथ-साथ इन लफ्जों का माने भी समझ आता जाए। ठीक है, number 2, when you say something about a subject you dash on it. अब आपने टेक्स्ट में ढूंढे कि ये लफ्ज कहाँ लिखा है। When you say something about a subject, subject मैंने आपको बताया था नाउन हो सकता है हमारे, उसके अलावा नाउन के साथ प्रोनाउंस वगैरह भी हो सकते हैं। ठीक है, ये हमारे सब्जेक्ट्स हैं, जो, जो बात कर रहा है, जिस चीज के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, इसके बारे में हम कहते हैं कि ये है रिमार्क्स, यानी आप उसके ऊपर अपने रिमार्क्स दे रहे हैं, अपने आइडियाज, अपनी थॉट्स या अपनी सोच का इजहार कर रहे हैं। ठीक है, number 3, if you can do many things well you know many dash. अगर आपके अंदर बहुत सारी चीजें करने का एक हुनर है तो उसको क्या कहा जाता है? ट, it starts with ट। Well done, it is called talent. और अगर आपको बहुत सारी चीजें करनी आती हैं तो आपको कहा जाता है कि you have many talents. Make sure to add S, S लगाना ना भूलिएगा। नेक्स्ट रीड करते हैं, a painting that is painted on a wall is a dash. अब ये आपकी स्टोरी में लिखा हुआ है, एक पेंटिंग जो दीवार के ऊपर बनाई जाती है। ठीक है, एक तो पेंटिंग होती है जो दीवार पे हैंग करते हैं, आपने वॉल पेंटिंग्स देखी है, तो वॉल पेंटिंग्स का असल नाम क्या है? बिल्कुल सही, हमने कॉम्प्रिहेंशन में पढ़ा था, इसका नाम है mural, M U R A L, they are called mural. Number 5, the water on the lake shone and dash in the sunlight. जब हम बात कर रहे थे कि Sumba was drawing something, he was painting something, तो ये उस पेंटिंग की क्वालिटी बताई गई है। The water on the lake, यानी जो लेक पे जो पानी था, जो वाटर स्ट्रीम थी, वो क्या थी? It was shining. Shown से मुराद it was shining. Shining क्या है?
ये एक वर्ब है और ये इसकी क्या है? ये पास्ट है, ये प्रेजेंट और ये है पास्ट वर्ब, ठीक है। And gleamed, the word is gleamed. आपने सुना होगा, एक वर्ब सुनी होगी, उस वर्ब का नाम है ग्लूम। ग्लूम से मुराद बहुत ज्यादा चमकना, और ये उसी की आगे से वर्ब की एक पास्ट फॉर्म है जिसका नाम है ग्लीम्ड, ठीक है। Things that you own are called dash. अब वो चीजें जो आपके पास हैं और वो आपकी ही हैं, उनको क्या कहा जाता है? बिल्कुल ठीक, कॉम्प्रिहेंशन में लिखा है things that you own are called possessions. Possession से मुराद वो चीजें जो आपकी हैं और आपके पास हैं, आपके कब्जे में हैं, ठीक है। Number 7, a group of chicken और बर्ड्स आर कॉल्ड अ डैश। अब जितने भी बर्ड्स होते हैं हमारे पास, ठीक है, हम कलेक्टिव नाउन की बात करते हैं, तो जितने भी बर्ड्स हमारे पास ज्यादा तादाद में हैं, मोर इन काउंट, ठीक है, एक नहीं है, दो नहीं है, ज्यादा हैं, 5 हैं, 10 हैं, 15 हैं। ज-, जैसे आप आसमान में देखते हैं बहुत सारे परिंदे एक साथ से जा रहे होते हैं, उसको क्या कहते हैं? बिल्कुल सही, the word starts from F, it is called flock, flock of birds, ठीक है, मैं लिख देती हूँ यहाँ पे फ्लॉक ऑफ बर्ड। फ्लॉक से मुराद एक झुंड, झुंड का लफ्ज आपने सुना है, ठीक है, झुंड, परिंदों का एक झुंड। Number 8, the dash roof is covered in reddish squares of cooked clay, यानी कि पकी हुई मिट्टी जो होती है, जो भट्टी के अंदर पकाई जाती है, उसको कहते हैं कुक्ड क्ले। और उस कुक्ड क्ले की हमारी छत के ऊपर रेडिश स्क्वायर्स में क्या लगा हुआ होता है, दीवारों पे और छतों पे? वेल डन, टी से वर्ड स्टार्ट होता है, हिंट दिया गया है, और the word is tiles. A tiled roof और टाइल्स रूफ, ठीक है, a tiled roof is covered in reddish squares of cooked clay. Number 9, if you order people to come to you, you dash them. अब अगर एक बादशाह या किसी रियासत का या किसी कस्बे का या किसी जगह का एक बड़ा शख्स, एक बादशाह की अगर हम बात करते हैं, तो अगर वो लोगों को अपने दरबार में बुलाता है, ठीक है, if that king is calling people, actually ordering people to come to his palace, तो इस बुलाने को क्या कहा जाता है? एक हिंट हमें दिया गया एस, कॉम्प्रिहेंशन में ढूंढिएगा, लफ्ज है समन। समन से मुराद आप किसी को ऑर्डर कर रहे हैं कि you are suppose to come to me, और ऑर्डर कौन बंदा कर सकता है? जो आपसे सुपीरियर हो, यानी आपसे बड़ा हो, ठीक है, ओहदे में बड़ा हो, या आप उम्र में भी बड़ा कह सकते हैं। If you order people to come to you, you summon them. S U double M O N, you summon them, ठीक है। मजीद जो कुछ सेंटेंसेस हैं वो मैंने अगले बोर्ड पे लेके हैं, चलते हैं अगले बोर्ड की तरफ जहां पर मैं आपको बताऊंगी कि इस एक्सरसाइज को कैसे कंप्लीट करना है।
Okay, number 10, a diamond is a dash stone. P, hint है। Very good. A diamond is a precious stone. Is a precious stone. Number 11, a thing that is more expensive and beautiful than you need is a dash. मैंने लेक्चर के शुरू में आपको बताया था, जहां मैं आपको बता रही थी कि कोई चीज जो आपकी नीड नहीं होती वो क्या होती है? Luxury. Very good. So the word is luxury, L U X U R Y. ठीक है, ये थे हमारे कुछ सेंटेंसेस जो हम कंप्लीट कर चुके हैं और ये वर्ड्स कुछ ऐसे थे जो हमारी कॉम्प्रिहेंशन में न्यू थे। हमने इनका लिटरल मीनिंग देखा, हमने देखा कि सेंटेंस में इनको यूज करके इनका मीनिंग कैसे समझा जा सकता है। ठीक है, अगर आप इसकी मजीद एक्सरसाइज करना चाहते हैं, कुछ मजीद रिपीट करना चाहते हैं, तो आप ये करें कि इन 11 वर्ड्स को जो हमने ब्लैंक में लिखे हैं, आप इनके मजीद सेंटेंसेस बना लें, एक रफ पेज पे, एक रफ कॉपी पे या अपनी नोटबुक के ऊपर आप इसके सेंटेंसेस बना के मजीद इसका मीनिंग सीख सकते हैं। चलते हैं आज की लास्ट एक्सरसाइज की तरफ, जो है एक्सरसाइज 5, डिस्कस द क्वेश्चंस। अब मैं चाहूंगी कि आप सब अपनी बुक्स को क्लोज कर दें, 2 मिनट के लिए अपने दिमाग को सुकून मिलाएं, स्टोरी को रिकॉल करें और रिकॉल करने के बाद मैं आपसे 2 सवाल करूंगी। ठीक है, ये 2 सवाल मैंने यहाँ बोर्ड पर भी लिखे हैं और आपकी बुक के पेज के ऊपर ये एक्सरसाइज नंबर 5 के नाम से दिए गए हैं। ठीक है, ये सवाल क्या है? सवाल है, Was Simba right to refuse the commands of village headman? ये बात हम शुरू में डिस्कस कर चुके हैं कि सिम्बा ने जब हेडमैन को रिफ्यूज किया कि वो उसके लिए पैलेस नहीं बनाएगा, he is not going to make a palace और ड्रॉ और paint a palace for him. Why? उसने रिफ्यूज क्यों किया? बिल्कुल सही, क्योंकि सिम्बा चाहता था कि वो सिर्फ लोगों की मदद करे। जो एक magic paintbrush उसको मिला है, उस magic paintbrush के साथ वो लोगों की मदद करे, ना कि वो लोगों की एक्स्ट्रा डिजायर्स या लग्जरीज को पूरा करे। So was he right to do it? क्या उसने सही फैसला किया? बिल्कुल सही, उसने बिल्कुल सही फैसला किया क्योंकि वो लोगों की मदद करना चाहता था। सवाल दूसरा, question number 2, why was Simba right to paint things for his family, for the village, for himself? Was Simba right? आपको क्या लगता है कि सिम्बा ने सही किया जो वो चीजें अपनी फैमिली के लिए, अपने आप के लिए और विलेज के लिए बना रहा था? क्या वो बातें ठीक थी? लास्ट पैराग्राफ में इस बारे में बताया गया है कि सिम्बा ने अपने magic paintbrush को अपने पास रखा और उससे चीजें बना के पेंट करके जो रियल लाइफ में आ गई वो चीजें उसने किसको दी थी? Village people, family and for himself. ठीक है, क्या उसने सही किया?
बिल्कुल सही किया। इसका जवाब भी इसके साथ मिलता जुलता है क्योंकि वो लोगों की मदद करना चाहता था, इसलिए उसने क्या किया, चीजें बनाई, लोगों को दी और उसने बिल्कुल सही कदम उठाया। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं आपको सिखाना चाहती हूँ। अगर कभी जिंदगी में आपके पास ऐसा मौका आए कि आप लोगों के लिए अच्छा कर सकते हैं, यू मस्ट डू इट. ठीक है, जैसे सुम्बा के पास एक एग्जाम्पल थी कि उसके पास एक पेंट ब्रश था, वो चाहता तो अपने लिए टॉयज और पता नहीं क्या क्या बना सकता था, but what he did, what he actually did was he painted stuff for people. उसने लोगों के लिए वो चीजें बनाई जो वो चाहता था कि लोग उससे फायदा उठाएं। ठीक है, लोगों की जरूरत पूरी हो। आप इस स्टोरी से एक मॉरल हासिल कर सकते हैं। मॉरल ये है कि you should always help people if you have the resources. अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं, आपके पास खाना है, आपके पास पैसे हैं, आपके पास कोई भी चीज है, आप लोगों की उससे मदद करें, खुद भी खुश रहें और लोगों को भी खुश रखें। ठीक है, ये था हमारा आज का एक छोटा सा लेसन। एंड पे मैंने आपको एक मॉरल स्टोरी बताई। आई होप आपको आज का लेसन समझ में आया होगा। इस स्टोरी को रीड कीजिएगा और एक्सरसाइज को सॉल्व कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले लेसन में। अल्लाह हाफिज।